Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ यमी टेस्टी डिलीशियस पास्ता की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। आप एक बार इस पास्ते की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। तो चलिए आज की सुपर टेस्टी पास्ता की रेसिपी शुरू करते हैं। पास्ता बनाने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे, मैंने यहाँ पे रख दी है पानी गर्म होने के लिए। तो पानी में जैसे ही थोड़े से उबाल होना शुरू हो जाए तो इसमें मैं थोड़े से डाल दे रही हूँ नमक। और नमक के बाद मैं यहाँ पे डाल दे रही हूँ आधा छोटी चम्मच तेल। ये तेल डालने से क्या होगा कि इसमें हमें पास्ता को उबालना है, थोड़े से पकाना है इसको। तो अगर इसमें तेल डालेंगे तो आपस में चिपकेगा नहीं, इसलिए मैं इसमें अभी तेल डाल रही हूँ। और जैसे ही पानी में उबाल आना शुरू हो जाए तो इसमें क्या करेंगे, अपना जो पास्ता है उसमें डाल देंगे। तो मैं यहाँ पे एक कटोरी पास्ता ले रही हूँ, ये पेने पास्ता है। आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग कोई भी पास्ता ले सकते हैं, आपको जो भी पसंद हो। तो एक कटोरी मैं डाल रही हूँ और इसको हमें चार से पाँच मिनट के लिए वो पका लेना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये, ये पास्ता जो है काफ़ी अच्छे से ये उबल रहा है। तो इसको थोड़ा मैं चला दे रही हूँ जिससे कि मतलब थोड़ा अच्छे से चारों तरफ से पक जाए। और इसको हमें चार से पाँच मिनट के लिए पका लेना है। यहाँ पर पाँच मिनट हो गए, मैं एक बार चेक कर ले रही हूँ पास्ता पका है कि नहीं। तो आप देख सकते हैं ये अच्छे से दब रहा है, यानी कि पक गया है। तब इसको क्या करेंगे, गैस को बंद कर देंगे और किसी छलनी में छान लेंगे ताकि इसका पानी जो है अलग हो जाए। तो मैं इस छलनी में छान ले रही हूँ और इसका पानी जो है ना फेंकेंगे नहीं, क्योंकि ग्रेवी बनाएंगे तो उसमें यूज कर सकते हैं। उससे क्या होता है, टेस्ट जो है थोड़ा मतलब बढ़िया आएगा, तो इसलिए पानी को फेंकेंगे नहीं। और इस तरफ दूसरी तरफ क्या करेंगे कि एक पैन रख देंगे और पैन जैसे ही गर्म हो जाए इसमें मैं डाल दे रही हूँ दो चम्मच तेल। आप कोई भी तेल जो अपने किचन में यूज करते हैं वो डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे सरसों तेल डाल रही हूँ। जैसे ही तेल गर्म हो जाए तो यहाँ पर मैं लहसुन और अदरक को मैंने छोटे-छोटे ऐसे काट ली है, तो इसमें मैं डाल दे रही हूँ और इसको थोड़ी देर भून लेंगे ऐसे। ये भूनने से क्या होता है, टेस्ट बढ़िया आता है, तो इसलिए धीमी आंच पे इसको ऐसे ही भून लेंगे। जैसे ये थोड़े से भून जाए, मैं यहाँ पे एक छोटे साइज़ के प्याज को मैंने काट ली है और इसमें डाल दे रही हूँ। और डाल करके इसको अच्छे से ऐसे ही थोड़ी देर भून लेंगे ताकि हल्का सा मतलब कलर चेंज हो जाए इसका। और यहाँ पर मैं दो हरी मिर्च को मैंने छोटे-छोटे ऐसे काट ली है और इसको भी डाल के इसको अच्छे से ऐसे ही भून लेंगे।
और जैसे ये भून जाए, मतलब ज़्यादा इसको हमें भून के एकदम जो लाल कलर हो जाता है ब्राउन, वैसा हमें नहीं करना है, इसको हल्का हल्का ही भूनना है। और जैसे ये भून जाए तो मैं इसमें कुछ सब्जियां डाल दे रही हूँ। आपके पास जो भी सब्जियां हो आप डाल सकते हैं। तो जैसे मैं यहाँ पे ये बीन्स डाल रही हूँ और ये कैप्सिकम यानी कि शिमला मिर्च, और इसको डाल करके ऐसे चला लेंगे और दो से तीन मिनट तक इसको हमें भून लेना है। तो अब देख सकते हैं यहाँ पर ये अच्छे से भून गया है, देखिए। और उसके बाद यहाँ पर मैं डाल रही हूँ, यहाँ पर मैंने टमाटर को मतलब पीस ली है, टमाटर की प्यूरी जिसको बोलते हैं, मैं इसमें वो डाल रही हूँ। तो अब इसको क्या करेंगे, इसको अच्छे से ऐसे चारों तरफ से चला के इस इसको हमें पकाना है। जैसे ये थोड़े से भून जाए, इसमें क्या करेंगे, मैं डाल दे रही हूँ थोड़ा सा मतलब आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, और उसके बाद मैं डाल दे रही हूँ आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। मैं यहाँ पे ज़्यादा कुछ मसाले यूज़ नहीं कर रही हूँ। अगर आपको मसाले ज़्यादा खाना पसंद हो तो आप यूज़ कर सकते हैं अपने पसंद के अनुसार। और उसके बाद यहाँ पर मैं डाल रही हूँ स्वाद के अनुसार नमक। और उसके बाद मैं डाल रही हूँ यहाँ पे ये जो पास्ता मसाला है, तो मैं यही मसाला इसमें डाल रही हूँ, इसलिए मैंने अलग से कुछ मसाला नहीं डाली हुई है। तो एक पैकेट जो ये पास्ता मसाला होता है मैं इसमें डाल दे रही हूँ। उसके बाद इस मसाले को अच्छे से मिला लेंगे और मिला करके इसको अच्छे से हमें पका लेना है। जैसे ही लगे कि मसाले थोड़े ये ड्राई ड्राई हो गए हैं तो इसमें वो जो मैंने पास्ता उबाली हुई थी, जो मतलब पानी मैंने बोली रखने के लिए, तो मैं उसी पानी का भी यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ। तो आप देख सकते हैं मैं ज़्यादा नहीं डाल रही हूँ, थोड़ा सा पानी इसमें डाल रही हूँ। और इसको डाल करके इसी पानी में अच्छे से हमें इस मसाले को अच्छे से पका लेना है। अब यहाँ पर मैं दो से तीन चम्मच टोमेटो केचप डाल रही हूँ, जिससे कि टेस्ट जो है बढ़िया आ जाए। और इसको डाल करके अच्छे से हमें एक से दो मिनट के लिए थोड़ा सा पका लेना है। दो मिनट हो गए हैं, मसाला भी काफ़ी काफ़ी अच्छे से भून गया है। तो अब इसमें क्या करेंगे कि वो जो मैंने पानी रखी हुई है थोड़ा सा बचाकर, तो मैं यहाँ पे आधा कप के करीब इसमें पानी डाल रही हूँ। और पानी में इसको अच्छे से हमें पका लेना है और थोड़ी देर, मतलब एक से दो मिनट, क्योंकि अब सारी चीज़ें पक गई हैं तो एक से दो मिनट पका लेंगे। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये पक रहा है। और यहाँ पर मैं अब डाल रही हूँ तीन से चार चीज़ की स्लाइस। चीज़ कम या ज़्यादा अपने अनुसार कर सकते हैं, आप अपने पसंद के अनुसार कोई भी चीज़ का यूज यहाँ पे कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा खिंचाव पसंद है तो आप खिंचाव वाला चीज़ जो होता है क्यूब वाला, वो उस चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। पर यहाँ पर मैं स्लाइस वाला डाल रही हूँ, इससे खिंचाव नहीं आता है लेकिन टेस्ट बढ़िया आता है, तो आप इस चीज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो आप देख सकते हैं ये चीज़ भी काफ़ी अच्छे से इसमें मेल्ट हो गया है। तो ये जो मैंने पास्ता उबाली हुई है, सारा पास्ता को इसमें डाल देंगे और डाल करके इसको हमें दो से तीन मिनट के लिए धीमी आंच पे इसको पका लेना है। उसके बाद थोड़े से मैं यहाँ पे स्प्रिंग ऑनियन जो होता है मैं उसको काट करके इसमें डाल दे रही हूँ और थोड़े से मैं धनिया की पत्तियाँ इसमें डाल दे रही हूँ और डाल करके एक मिनट इसको पका लेंगे। यहाँ पर पास्ता जो है काफ़ी अच्छे से पक गया है। देखिए मैं आपको एक बार दिखा दे रही हूँ। अब इसको क्या करेंगे, किसी प्लेट में निकाल लेंगे। तो यहाँ पर मैं इस प्लेट में निकाल ले रही हूँ। तो आप देख सकते हैं कितना यम्मी टेस्टी डिलीशियस एकदम पास्ता दिख रहा है। और थोड़े से मैं इसमें धनिया की पत्तियाँ काट करके डाल दे रही हूँ, जिससे कि इसका लुक भी अच्छा आ जाए। तो आप देख सकते हैं कि टेस्टी पास्ता जो है एकदम से बन करके तैयार हो गया है। तो आपको ये पास्ता की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और वीडियो आपको अगर पसंद आई हो तो एक लाइक करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो
सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thank you, thanks for watching.